अचानक से अगर घर में मेहमान आ जाए और समझ में ना आए ना कि क्या बनाए, पाँच मिनट में क्या बन जाए, पाँच मिनट में तो मैगी बनती है, पर पाँच मिनट में बनता है ये नाश्ता भी झटपट, वो भी घर की चीज़ों से। और recipe पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक they दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा या पेज को फॉलो कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो इस नाश्ते को हम बना रहे हैं पोहे से। तो यहाँ पर आधा से एक कप हम पोहा ले रहे हैं। पोहा बारीक मोटा कोई भी आप किसी भी क्वालिटी का यहाँ पर ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो पोहा लिया है ना वो बारीक क्वालिटी का है, मेरे पास यही था, आप मोटा भी यूज़ कर सकते हैं। तीन से चार पानी से पहले अच्छे से वॉश कर ले, जो भी इसकी गंदगी है वो निकल जाए। तो यहाँ पर देखिए इसको मैंने तीन से चार पानी अच्छे से वॉश कर लिया, पानी एकदम ऊपर क्लीन नज़र आ रहा है और इसके लेवल तक मैंने इसमें पानी छोड़ दिया है। मतलब थोड़ा सा हमें पानी रखकर इसको छोड़ देना है एक साइड में, ज़्यादा नहीं, सिर्फ इसके लेवल तक। अब यहाँ पर कर लेते हैं एक तैयारी। तो यहाँ पर मैंने कच्चा आलू ले लिया है, थोड़ा बड़ा सा आलू है, इसको हम यहाँ पर पील कर लेंगे, यानी कि छील लेंगे और छीलने के बाद इसके हम कर लेंगे यहाँ पर क्यूब्स में कट, मतलब इसके टुकड़े हम यहाँ पर कट कर लेंगे। आप चाहे तो रफली भी कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आलू आप अगर आपके पास कच्चा अगर आप यूज़ नहीं करना चाहते तो आप उबला हुआ भी ले सकते हैं। उबला हुआ कच्चा आलू दोनों में से कोई भी आप ले सकते हैं। अगर कच्चा ले रहे हैं तो आपको उसका स्टार्च निकालना होगा, तीन से चार पानी अच्छे से धो लें। तो चलो आलू हमारा धुल गया, रखा एक साइड में। अब यहाँ पर हम पोहे को देख लेते हैं, जितना पानी हमने इसमें डाला था उसमें ये अच्छे से फूल गया है, काफ़ी अच्छे से ये मतलब मैश हो पा रहा है। तो चलिए जो पानी हमारा आलू में था उसको हमने निकाल दिया है, बिल्कुल पानी निकाल के हमें आलू को ट्रांसफ़र करना है मिक्सी जार में। यहाँ पर मैं ले रही हूँ आधा कप मैदा, आप चाहें तो गेहूं का आटा भी ले सकते हैं अगर थोड़ा हेल्दी वे में बनाना चाहते हैं। अब जो पोहा हमने यहाँ पर मतलब क्या कहते हैं सोक करके रखा था वो इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। अगर आपको लगे पोहे में पानी है तो पानी पहले आप निकाल दें, उसके बाद ही इसमें ट्रांसफ़र करें, पानी के साथ ऐड बिल्कुल भी ना करें। अब इसको हम यहाँ पीस लेंगे क्योंकि आलू में अच्छा खासा मॉइस्चर होता है, हमारा जो पोहा है अच्छे से यहाँ पर मिक्स हो जाएगा और जो हमने मैदा डाला है वो भी देखो इसमें अच्छे से मिक्स हो गया है। तो चलिए अब इस बैटर को हम ट्रांसफ़र कर देते हैं एक बाउल में। थोड़े से चौड़े मुँह का बाउल लेना है हमें, जिसमें हम इसको थोड़ा सा फेंट लें, ज़्यादा नहीं, सिर्फ तीस से चालीस सेकंड के लिए आप इसको हाथों से थोड़ा सा फेंट लीजिए, जिससे ये थोड़ा सा हमारा जो बैटर है ये हल्का हो जाएगा। बैटर हमारा ज़्यादा बिल्कुल पतला नहीं होना चाहिए, अगर पतला लगे ना आप इसमें थोड़ा सा मैदा मिला लीजिएगा, ठीक है। अब इसमें हम एक बड़ी प्याज कट करके डाल रहे हैं। मैं इसको थोड़ा सा तीखा बना रही हूँ, ना मैं इसमें लाल मिर्च ऐड करूँगी ना काली मिर्च, इसलिए मैंने हरी मिर्च तीन से चार बारीक कट करके डाली। बाकी मिर्ची आप अपने हिसाब से बैलेंस करके डालें। और बहुत सारा मैंने यहाँ पर कड़ी पत्ता ऐड करके डाल दिया है और इच्छा अनुसार हम यहाँ डाल देंगे हरा धनिया पत्ती। हरा धनिया पत्ती ना हो तो आप कड़ी पत्ते से भी काम चला लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि काफ़ी महंगा हो रहा है इस टाइम पे। आधा चम्मच मैंने यहाँ पर कच्चा जीरा डाला है, स्वाद अनुसार मैं यहाँ पर नमक डालूंगी। और इसमें एक्स्ट्रा कोई भी मसाले हमें नहीं डालने हैं, नहीं तो जो इसका जो मेन टेस्ट है ना वो ख़त्म हो जाएगा। ये इतनी ही चीज़ों के साथ परफेक्टली recipe बनकर हमारी तैयार हो।
घर में हम नॉर्मली जो मेदू वड़ा या पकौड़ी टाइप कुछ बनाते हैं ना, उनसे बिल्कुल डिफरेंट हटकर recipe है ये और आम घर की डेली नीड की जो हमारी चीज़ें होती हैं उनसे ही बनती है। अब मैं इसमें थोड़ा सा हींग का फ्लेवर दे रही हूँ। अगर आप खाते हैं ना हींग तो बेशक से डालें, स्वाद तो बढ़ेगा ही, खाने के बाद हाजमा भी दुरुस्त रहेगा। तो चलो डाल के मैंने यहाँ पर हींग अच्छे से मिक्स दे दिया है। अब ये देखिए जो हमारा बैटर है एकदम परफेक्टली बनकर तैयार हो गया। हमें ना तो इसमें दही लगी है, ना इसमें सोडा लगा है, ना इनो लगी है। हमें इसमें कुछ भी यहाँ पर नहीं डालना है। तो चलिए अब इस बैटर को लेके चलते हैं यहाँ पर गैस की ओर। तो यहाँ पर गैस पर मैंने एक कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दिया था और फ्लेम को रखना है लो टू मीडियम के बीच में, हाई फ्लेम पर नहीं रखना है। इनको हमें धीमी धीमी आंच पे यहाँ पर अच्छे से सेकना है। तो बिल्कुल छोटी छोटी बॉल्स हमें इसके अंदर डालनी है तेल के अंदर, क्योंकि ये तेल में जाते ही फूलने लगेगी। मतलब जितनी हम डालेंगे ना उसका डबल हो जाएगा साइज़। तो बड़ी बड़ी बॉल्स ना डालें, छोटी छोटी बॉल्स ही डालें। और सबसे बड़ी बात है, आपको इन बॉल्स को डालने के लिए ना तो हाथों पे पानी लगाने की ज़रूरत है, ना तेल लगाने की ज़रूरत है। यकीन मानिए इंस्टेंट वाला नाश्ता है, पाँच मिनट में झटपट तैयार, वो भी घर की चीज़ों से, वो भी बिना किसी तैयारी के। मेहमानों के सामने अगर आपने बनाकर एक बार परोस दिया ना, आपसे recipe पूछे बिना बिल्कुल नहीं जाने वाले। और बच्चे तो इस नाश्ते के फ़ैन हो जाएंगे, क्योंकि हफ्ते में तीन से चार दिन तो आपसे वो ज़रूर बनवा कर टिफ़िन में से ले जाने वाले हैं। या फिर सुबह शाम की चाय के साथ अगर बैठे बैठे कुछ समझ में नहीं आ रहा, कुछ क्रिस्पी खाना है, तो आप तब भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो डालने के कुछ सेकंड तक आप इसको बिल्कुल भी ना छेड़ें। जब लगे कि हाँ ये थोड़े से हमारे ड्राई होने लगे हैं, उसके बाद आप इसको यहाँ पर पलट दीजिए। और ये देखिए धीमी धीमी आंच पे हमें सेकना है, एकदम से तेज़ आंच पे बिल्कुल भी नहीं सेकना है, क्योंकि हमें जो इसमें कलर चाहिए ना वो यही कलर चाहिए। अगर तेज़ी वाली आंच में सेक देंगे तो एकदम से ये मतलब ब्राउन हो जाएंगी, हमें सौंधा सौंधा कलर चाहिए। और ये देखिए नाश्ता हमारा परफेक्टली बिल्कुल सीख कर तैयार हो गया। तो अब इसको हम स्पाइडर छलनी में निकाल लेंगे, जिससे जो इसका एक्सेस ऑयल होगा वो नीचे आ जाएगा। वैसे तो इसमें ऑयल जब हम निकाल लेते हैं ना उसके बाद बिल्कुल भी नहीं बचता, बिल्कुल सूखे सूखे हो जाते हैं। और ये लीजिए आप इसकी आवाज़ सुन लीजिए, आवाज़ से ही पता लग जाएगा ये कितने क्रिस्पी और कुरकुरे बनकर तैयार हुए हैं। मुझे इसमें बताने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको धनिए की हरी चटनी और सॉस के साथ परोसिए, वाह क्या कहने, सब आपकी तारीफ़ करे बिना ना रह नहीं पाएंगे। फिर चाहे त्योहारों का सीज़न हो, बारिश का सीज़न हो, गर्मी का हो, सर्दी का हो, जब मर्जी आप इसे बनाकर खाएं पिए, एंजॉय करें। recipe अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नई recipe के साथ।